नवस्कार इंडिया लाइट के इंडिया डिवीट काजकर में आप सभी का स्वागत है आज हम चार्चा करेंगे उसी मनीपूर की सभी सभी दोनों यह कर रहे हैं कि हम इस पर चर्चा करने के लिए रहे हैं लेकिन चर्चा नहीं हो पार हुए लेकिन बाहर के देशों में चर्चा सुरू होगी पेटेन के संसत में आज मनीपूर के लेकर काफी बाद विवाद हुआ वहां के संसतों ने आरूप लगाया और ये बड़ा ही कंभीर आरूप किसी है क्योंकि जो चर्चा आपने देश के बित्र होँआ चाहिए था जो समस्य आपने देश की है उसको देश के लोग समा लेगे हैं विपर्च्छ है देश की सेनाया है देश की पुलिस ब्रोस्ता है लेकिन चर्चा कहां हो रहे हैं तो विदेश ये चिंता के बाद कौन लोग इसके जिमदार है क्यों हो रहे हैं भारत के समस्याओं पर चर्चा मनीपूर आज एक हैं हम सब जानते हैं कि दो दिन पाले पदान मंतित तक ने भी अपनी पीड़ा जाहिद किया है वो भी चिंदित है पुरा देश चिंदित है तो आखिर क्या बात है कि विदेशी मीडिया विदेशी संसद में मनी पूर को लेकर चार्चा आरम हो गई है हमारे साथ इस मुद्धे पर बात करने के लिए वरिष्ट बिश्टी जुड़े हैं आपका विश्वागत है संजे बिश्टी और थोई दिर में वरिष्ट अदिवर्त्ता और पेशे से पत्रकार रहे चुकिए संजे सीना जी भी जुड़ेंगे उनका विश्वागत होगा आज वाएंगे हो पुसकर जी प्रधान मंत्री पीड़ा बता चुके हैं पदान मंति को भी बोला पड़ा सुप्रीम कोड भी इस पर नोटिस दे चुका है अब मामला ऐसा लग रहा है कि भारत की सरकार जो है काफी कंसरन है संसर्थ में भी कल्रागा सिंग्चे ने भी परस पारोग लगा कि आप लोग सीरियस नहीं है तरकार सीरिय आप इसमें सबसे पहले तो यह है कि देश में और विदेश में कई शक्तिया हैं जो भारत को बदनाम करने में लगे हुई हैं देश में कई पार्टियां हैं आप दिखिएगा जब संसर्थ का सतर शुरू होगा उससे पहले कोई ने कोई एक मुदा जबर्दस्थ उठाकर अब बाद में वो मुद्धा फुस हो जाता है अभी ये संसर्च सत्र से सिर्फ मलब एक दो दिन पहले ये एक मनिपूर का वीडियो आने लगा जबकि इससे पहले राज्थान में इस तरह के कई मामले हुए हैं वहां विधान सभा जुनाव से लेकि अभी पंचाय चौह तक म 500 इंसिडेंट हुए हैं मगर वो चर्चा में नहीं आया तो एक ये भी है मलब एक माइट सेट बना हुआ है और कुछ जो भारत के पार्टियां हैं उनका वीदेशों के साथ करेक्शन है सिधा सिधा जो जो हैं उनके थूरू ये लगातार बदनाम करने के कोशिश की गई प ये है ये सब कुछ जो है एक एक आदमी पैसा दे रहा है कि कि इसी तरह से भारत को बदनाम करो पिये मोदी जी जो बहुत मजबूत बने हुए हैं उनका थोड़ा इमेज खराब करो इसमें सिधे सिधे मुझे यही लग रहा है कि ये लोग बस चाह रहे हैं कि इमेज मजबूत नहीं हो पाए यहां सथाई सरकार मजबूत सरकार नहीं बने और उनके साथ यहां के अंदर के कुछ विपक्षिव पार्टियां भी लगे हुए हैं मैं यह कहूंगा जैसे पिछला संसर था याद कीजिए गार भूसकर यह आपकी बात से मुझे दो बात समझ में लगतार जारी है और आप पता नहीं कर पाते हैं और आयन वक्त पर शुरू होने के दूसरा सवाल आपके यह है कि क्या आपको वो वीडियो कोई कंभीरता नहीं लाताती है आपके लिए क्योंकि देश के पधान मंत्री को चुपी तोड़नी पड़ी वीडियो इतना खराब देश के लिए सर्मिंद्गी का फिशाय बना क्या आपको उस वीडियो में कुछ भी कलब नहीं लगा देश के पतिष्टा को लेकर के देश जो है मतब जो वीडियो है उसका तो कोई भी सपोर्ट नहीं करेगा वो चाहे जहां भी हो वो मतब बुरा ही माना जाएगा आप द संसत के अंदर क्या हुआ था याद कीजिए पुरा उच्छल पूद मारा मारी जूते चपल सब चल रहे था लग रहा था कि मतलब लग रहा था जैसे कोई ऐसे ही विधान सभा नहीं कोई मतलब स्टेडियम है जहां कि सब लग रहें किस तरह का हाल हुआ था तो मतलब यहां सारे लगे हुए हैं किसी तरह से ये मुदी जी को और भारत को बदनाम करें और जब आप बदनाम करने के चक्कर में होते हैं जो सत्ता पक्ष में होता है सत्ता वाले को अपना पचाओ करना थोड़ा मुश्किर होता है क्योंकि उसमें होता है कि लोग कहेंगे कि आपके पा करोड घर में एक साथ चला जाता है वो वाइरल वाइरल का जो डेफिनिशन है अगर एक वीडियो बीस लोगों ने देख लिया तो उसको वाइरल मना जाता है पर यहां तो मतलब एक बार एक क्लिक करता है वो आईटी सेल और वो सब जगह पहुंचा देता है तो मतलब देश क कि लोग ही बदनाम करने में लगे हुए हैं जान बुझ कर यह कर रहे हैं क्या लंडन जो है उनके हम यह गरवर नहीं होता है वहाँ अभी बिर्मेंगम और यह सब जगह जो हाल है अभी कुछ साथ में देखिएगा अंग्रेजों जो गोरे हैं गोरे को पाकिस्तानी पर पी सब्सक्राइब करना है कि यह बिदेशी सड़यंत्र है लेकि पुस्कर जी आपको याद होगा कि कली दो दिन मनीपूर की राजपाल भी चीक चीक बोले हैं कि हालात बहुत बक्तर हैं इतने बक्तर हैं कि हमने रिपोर्ट भी दे दिया था, अमीड साह भी वहाँ कह थे, क्य यह नहीं है कि हम चाइब रहा है कि तो संसर में अपने संसर में चाहिए थी वह अपनी देश के संसर में चाहिए मनिकुर को लेकर तो उसका जी का कहना है कि यह अगर यह कहा रहा है तो अपनी लाग मचाने की कवायद है इसके अलावे कुछ नहीं हुआ है के प्रधर्षण से वहां अगर मानित वह चाहिए मंनेस सारी महिलावम को जिनको नोग करें एक प्रधर्षण के लिए वह उन्हीर रहके पोड़िखने को नगर वहां और उसमें तुर आप आपको एक आच्यर की बात बताओँगा यह एक महिला थी जो यह कह रहें थी तो यह सब्सक्राइब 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 तो औरतों को आगे कर देंगे और और जो है उस पे सेना कर देंगे और पिर वो बढ़ना जो मनें वो करते हैं तो ऐसा नहीं है अगर आप यह बात कर रहे हैं कि कुकी को जवाब दिया गया यह गोड़ अधि बात किकि को जबाद दिया गयाँ तो बहुत ही आपमान जनक है मैंने कहा कि मैंतेई को जैने का गया तो उसके हनामा मच गया फुसकर जी अपने देश में बैलाओं को लक्ष्मी का दर्जा दियाता है काफी उचा सम्मान है और हमारे देश की परंप्रा इतनी महान है जहां पर मैलाओं सम्मान चाहे कुकी ओ चाहे मेंते ही हो बंगाल हो चाहे रास्थान जहां भी इस अटर भी को गटना करती है फो तो बहुत के खेट जनक है और करना चाहिए उसको सजाद दी जाएए सवाल करें आज का यह तर्ग्यों है मेरा अगर यह गंभीर नहीं होता अगर देश की चबी बिगरती नहीं तो प्रदान मंत्री को पीड़ा भी नहीं होती है आप यह देखें ना सवाल यह नहीं है कि अपने देश में चर्चा क्यों नहीं हो पा रही है कि सारे मलब संसदियकार मंत्री बावर बोल रहे हैं कि चर्चा हम करेंगे विपर्ष को जान बुझ कर मुद्दे को लंबा खीचना है उस किसी पहाने मतब बदनाम करते रहना है सरकार को नहीं तो अग चर्चा को तो कर ले चर्चा तो फिर थल्ला क्यों कर यह उसके बाद भी हंगामा बार बार मतलब लोग सबहराद सबहरा दों सगित करना पड़ रहा है इसी मुद्देपन वो जान बुझ कर यह लोग तैक करके आते हैं कि आज इस बार प्रिटेन में जो हुआ उस पर करें असल इसम दोगों का है सब इंटी इंडिया इस तरह से हैं कि कोई जो कानून सरकार को पास करवाना है वो कानून नहीं पास हो और सरकार इसी में उलज़ कर रह जाए संजेबी जी जो विटेन की एक सांसद है सांसद फ्योना बुरुस ने कहा है यह सब प्लानिंग के तहत किया जा रहा है और धर्म इन हमलों में बड़ा फैक्टर है संजेबी जी आप कुछ है कि विदेशों में हमारे खिलाब देश के खिलाब कुछ तो चल रहा है लेकिन अपनी बात रखने से पहले मेरा नजरिया थोड़ा अलग रहेगा मैं आपको वह बाइट सुनवाता हूं जो कि वहां की जो संसद है प्योमा उन्होंने जो बयान दिया है आपकी संसद में एक Over 100 people are being killed, over 50,000 displaced, schools and seminaries also targeted in what looks like systematic and pre-meditated attacks with religion a key factor. Yet there's been very little reporting about this. People there are calling out for help. What can the church do to draw more attention to their cries? अब हम बात करतें कि विदेशों में आखिर हमारी हमारी देश की चर्चा क्यों हो रही है तो उससे पहले हम और चीज़ पे नजर डालेगे कि जब प्रांस जल रहा था जब कुरान जलाई जा रहे थी तो इंग्यान मीडिया ने उसको दिखाया था तो जब भी globally कहीं कुछ होता है बड़े देश में कुछ होता है तो उसको उठाया जाता है अभी हाली में हमने चंद्रयान तीन लॉंच किया और जिसके बाद जो भारत है वह स्पेस की रेस में दुनिया के चार बड़े देश है चौत्य हम हो गए अमेरिका रशिया और चीन उनके साथ जुड़ ग तो यहां पर हम यह जो बड़े चलता है ग्लोबली बड़ी कंट्री होगी उसको पीछे हटाने के लिए दूसरी कंट्री ऐसी तरीके की खबरे चलाती है लेकिन अगर वहां की पार्लेमेंट में रेशी सुनक की पार्लेमेंट में जो प्रधान मंत्री है और जिनोंने बयान दिया कियो माप्रूस वो उनकी बहुत करेकी हैं और रेशी सुनक और प्रधान मंत्री बोदी के रिष्टे अच्छे हैं अगर उनकी पार्लेमेंट में ये मुद्धा उठता है तो वो सवाल भी आ जादे कि हमारी पार्लिमेंट में तो ये मुद्धा अब तक नहीं उठा कोई बात करने को राजी नहीं है दोनों पक सामने सामने खड़े होते हैं शोर हंकामा होता है कोई समाधा नहीं निकल पाता लेकिन संसद में जो बात रखी गई देखे कितने शांती तरीके से उन्हों ने रख दी सामने वालों ने सुन ली प्रतित कि आप गई ग्लोबल मेडिया में अलजजीरा से लेकर वाशिंग्टर पोस्ट और उनका है onda सही था कि और हम अज Agent के तौर पर उबर कर आ चुके नंबर पर हम पाश्वे नंबर पर दुनिया में हैं, तो कुल मिला कर मैं तो यह कहूंगा कि जो क्योंबा प्रूस है, उनके उन्होंने जो बयान दिया अपनी संसद में, वो चर्च को लेकर दिया, मिशनरीज को लेकर दिया, मनिपुर्फ में जो उनकी चिंता है, वो कुछ हट तक मानर अधिकार की बात कर रही है। वो चर्च और मिशनरीज की बात कर रही है। तो यह हमें समझना होगा कि विदेशी है, वो इस самого मेंट करती है, खबरे बनाती है, और कहीं न कहीं अब जो हम उनके बरावर आके से 15-50 की मांग सिकता है कि आज भी भारत ये गुलान देश जो कि नहीं और हम बहुत आगे बढ़ चुके उन चीजों से आज भी वह हमें उसी नज़र्य से देखते हैं तो वह आपने अपने बराबर स्केंड़ाउस नहीं करने देना चाहते और इसी लिए ऐसे बैयार महां की संसत में चल रहे हैं ऐसी खबरे महां पर पबलिश हो रही झाल झाल